हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है सभी का BYJU'S Exam Prep के डिफेंस यूट्यूब चैनल पर और मैं शशांक आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा आपको पता है कि AFCAT का नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुका है और 16, 17 और 18 फरवरी 2024 को AFCAT का एग्जाम शेड्यूल्ड है। तो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कई सारे स्टूडेंट्स का कंसर्न भी था कि सर अब 50 डेज strategy किस तरीके से हम अपने लास्ट 50 डेज की strategy बनाएं जिससे हमारा AFCAT एग्जामिनेशन आसानी से क्लियर हो जाए और 200 से प्लस मार्क्स हमारे पास हों। और मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों कि इस strategy को जो मैं आपके साथ अब डिस्कस करने वाला हूं, इससे 220 प्लस मार्क्स आप अपने AFCAT के एग्जाम में सिक्योर कर सकते हैं, जिससे आपके मेरिट आउट होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाएगी। और आप अगर एसएसबी क्लियर कर लेते हैं, मेडिकल से ओके होते हैं, तो डेफिनेटली आप Indian air force academy Dundigal join करने वाले हैं। तो दोस्तों, इसमें मैं सबसे पहले आपको बताता हूं कि AFCAT का syllabus क्या है, किस तरीके से एग्जाम का पैटर्न है। सबसे पहले अगर बात करें तो AFCAT के एग्जामिनेशन में चार सेक्शन से क्वेश्चन आता है। कौन-कौन सा सेक्शन है? General awareness, English, numerical ability और रीजनिंग। दोस्तों, टोटल नंबर ऑफ जो क्वेश्चन होता है वो 100 होता है और टाइम सॉल्व करने का मिलता है 2 घंटे। अब हर एक सही क्वेश्चन के लिए आपको मिलते हैं 3 मार्क्स, तो फॉर एवरी करेक्ट आंसर आपको मिलेंगे 3 नंबर। साथ ही साथ इसमें निगेटिव मार्किंग भी होती है। निगेटिव मार्किंग होती है 1 marks is deduced for every incorrect answer, यानी एक नंबर कट जाएगा अगर आपने गलत आंसर दिया। अगर आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया तो उसके कोई नंबर नहीं कटेंगे। साथ ही साथ जो क्वेश्चन का पेपर होगा वो सिर्फ और सिर्फ होगा इंग्लिश में, तो ध्यान रखिएगा यहां पर बाइलिंगुअल क्वेश्चंस नहीं आते, क्वेश्चन होगा सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में। तो जिन स्टूडेंट्स को लगता है जैसे नॉर्मली डिफेंस का एग्जाम जब यूपीएससी लेती है तो उसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों में क्वेश्चन होता है, लेकिन AFCAT जो लेती है उसका क्वेश्चन कंप्लीटली होता है इंग्लिश में। 2 घंटे का टाइम होता है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस होता है 100 और मैक्सिमम मार्क्स होता है 300 का। अब बात करते हैं दोस्तों एग्जामिनेशन के डेट्स की। तो as per the AFCAT notification, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन इंडियन एयरफोर्स ने रिलीज किया है कि AFCAT का एग्जाम कंडक्ट होगा 16 फरवरी 2024, 17 फरवरी 2024 और 18 फरवरी 2024। ये संभावित तिथि है, टेंटेटिव डेट्स हैं, लेकिन मान करके चलिए कि एयरफोर्स ने अगर डेट्स निकाली है तो इसी डेट पर पेपर होगा। नॉर्मली क्या होता था कि फरवरी के लास्ट वीक के फ्राइडे, सैटरडे, संडे को पेपर होता था। इस बार इन्होंने मिड वीक में ही पेपर ले लिया है। तो ये तीनों डेट्स आपके जहन में होना चाहिए ताकि इसी के हिसाब से आप अपनी strategy को डिफाइन करेंगे और strategy को बनाएंगे। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से strategy करनी है ताकि आप अपने डिफेंस में जो AFCAT का एग्जाम है उसको सक्सेसफुली क्लियर करें। दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट ट्वेंटी डेज की स्ट्रेटजी मैं आपको बता रहा हूं, जिसमें को मैंने डिवाइड किया है टेन डेज और टेन डेज में। फर्स्ट टेन डेज में चाहे आप मैथ्स से स्टार्ट करो चाहे आप इंग्लिश से। फॉर एग्जाम्पल आपका मैथ्स पर कमांड अच्छा है, ठीक कमांड है, आपका मैथ्स इंटरेस्टिंग भी है, तो सबसे पहले आप मैथ्स से स्टार्ट करो। देखो मैथ्स में आपको टोटल टेन टॉपिक्स हैं, जिसमें परसेंटेज इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात कर रहा हूं जिससे क्वेश्चन आता है, जैसे परसेंटेज है, रेशियो प्रोपोर्शन है, एवरेज है, प्रॉफिट एंड लॉस है, time speed distance, LCM HCF, mensuration, mixture alligation, property sorry probability और simple and compound interest. Total यहां पर दस टॉपिक हैं। दस टॉपिक को फर्स्ट टेन डेज में आपको कंप्लीट कर लेना है। कैसे कंप्लीट करना है? फॉर एग्जाम्पल आज आपने परसेंटेज पढ़ा, तो जब आप कल रेशियो एंड प्रोपोर्शन पढ़ेंगे तो सबसे पहले परसेंटेज से जो क्वेश्चंस को आप एक बार सॉल्व जरूर कर लीजिएगा, ताकि ये आपके जहन में बनता रहे। यानी जो भी आप टॉपिक पढ़ेंगे उसको नेक्स्ट डे सॉल्व करिएगा, ताकि ये एकदम सिंक्रोनाइज होकर के आपके दिमाग में बैठता चला जाए और कोई गड़बड़ नहीं हो। फॉर एग्जाम्पल मैथ्स में तो आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे, फिर मान लो आपको लगे कि भाई क्या करना चाहिए, तो एक काम करते हैं पीवाईक्यूज उठा लेते हैं इंडियन एयरफोर्स की। पीवाईक्यूज इजीली अवेलेबल हो जाता है, तो पीवाईक्यू से सॉल्व करके देखते हैं कि हम कितना क्वेश्चन सॉल्व हो पा रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपने परसेंटेज आज पढ़ा, उसके क्वेश्चंस बुक से लगाए, उसके बाद जब नेक्स्ट डे जब आप रेशियो एंड प्रोपोर्शन पढ़ने बैठेंगे तो पहले हाफ में आपको करना क्या है कि जो परसेंटेज का क्वेश्चन AFCAT की प्रीवियस ईयर पेपर में आया है वो आप सॉल्व करोगे। सेम इसी तरीके से आप करोगे कि जब रेशियो प्रोपोर्शन पढ़ लिए, नेक्स्ट डे एवरेज पढ़ना है, तो उसके बाद एवरेज वाले दिन फर्स्ट हाफ में आपने रेशियो प्रोपोर्शन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को बना लिया। तो इस तरीके से फर्स्ट टेन डेज में आप ये दस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं AFCAT के लिए, उसको कंप्लीट करोगे। तो चलो आपका मैथ्स हो गया इस तरीके से, और पैरेलली आप इसको रिवाइज भी करते जा रहे हैं। फिर नेक्स्ट टेन डेज में होगा इंग्लिश। ये आप इसको अपने अकॉर्डिंग चेंज भी कर सकते हैं, पहले मैथ्स कर, पहले इंग्लिश कर लिए, फिर मैथ्स कर लिए, ये एज पर कन्वीनियंस है, मैं मैथ्स को लेकर के बता रहा हूं। दोस्तों इंग्लिश में जैसे आपने पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ा, पार्ट्स ऑफ सेंटेंस पढ़ा, noun pronoun, subject verb agreement, time and tense, adjective and adverb, parajumbles, reading comprehension, cloze test and fill in the blanks, synonym antonym. तो ये टॉपिक आपने पढ़ा इंग्लिश में। अब करना क्या है कि जैसे आपने पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ा, कल आप पढ़ोगे पार्ट्स ऑफ सेंटेंस। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन AFCAT के प्रीवियस ईयर में पूछे गए फटाफट से एक बार सॉल्व कर लिए। यानी पार्ट्स ऑफ स्पीच को आपने क्विक रिवीजन कर लिया और फिर पार्ट ऑफ सेंटेंस में आ गया। जैसा मैं आपको डीसीए में करवाता हूं कि पहले मैंने आपको न्यूज पढ़ा दिया, अब जो नेक्स्ट डे होगा उस न्यूज को क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में आपके साथ क्विकली डिस्कस कर लेता हूं। तो वही कंसर्न, वही मेथड आपको यहां पर भी अप्लाई करना है। तो इस तरीके से दोस्तों टेन डेज में आप पूरा का पूरा इंग्लिश कवर अप कर लिए, टेन डेज में मैथ्स कवर अप कर लिए विथ रिवीजन। अब जो दोस्तों आपका ट्वेंटी फर्स्ट डे होगा उस दिन आपको मॉक लगाना है मैथ्स का और इंग्लिश का। उस दिन आपको मॉक लगाना है सिर्फ दो सब्जेक्ट का, किसका किसका, मैथ्स का लगा लिए, इंग्लिश का लगा लिए। और मॉक आपको कैसे लगाना है, ऑनलाइन लगाना है। तो सेक्शनल मॉक लगा लिए इंग्लिश का और मैथ्स का। यहां पर जब आप देखोगे तो आपको लगेगा कि भाई जब स्कोर अच्छा आ रहा है तो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता जाएगा। तो ट्वेंटी फर्स्ट डे आपको करना क्या है, लगानी है मॉक। तो first ten days, first twenty days में आपको जो लास्ट डे होगा, जिस दिन आपने सिंपल कंपाउंड कंप्लीट कर लिया फाइनली, तो आपको लगाना है मॉक। तो फिर आपको लगाना है मॉक टेस्ट। जैसे दस दिन में ये कवर अप कर लिया, दस दिन में ये कवर अप कर लिया, हो गया बीस दिन। और जो ट्वेंटी फर्स्ट डे होगा उस दिन आपको लगाना है, ट्वेंटी फर्स्ट डे जो होगा उस दिन आपको लगाना है मॉक। तो दस और दस बीस कर लिया, इक्कीसवें दिन आपको मॉक किसका किसका लगाना है, तो मैथ्स का और इंग्लिश का। यहां पर आपको उम्मीदतन बात समझ में आ गई होगी कि पढ़ना कैसे है, पैरेलली रिवीजन भी करते चलना है और फिर मॉक भी लगाना है। और जो मॉक लगेगा वो प्रॉपर पूरा का पूरा मैथमेटिक्स और प्रॉपर इंग्लिश का, यानी पूरा का पूरा फुल लेंथ मॉक आपको लगाना है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट सब्जेक्ट आता है रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस का। तो यहां भी दोस्तों इसको मैंने डिवाइड कर दिया है टेन डेज में और टेन डेज में। अब दोस्तों रीजनिंग में क्या क्या syllabus है वो देख लो। एनालॉजी है, एंड क्लासिफिकेशन, कोडिंग डिकोडिंग है, पजल है, वेन डायग्राम है, मिरर एंड वाटर इमेज है, फिगर मैट्रिक्स है, पेपर फोल्डिंग है, blood relation, series compilation, completion of the incomplete pattern. तो दोस्तों ये आपके दस टॉपिक हैं और यहां भी सेम पैटर्न आप फॉलो करोगे जैसे आपने एनालॉगी एंड क्लासिफिकेशन पढ़ा। नेक्स्ट डे जब आप कोडिंग डिकोडिंग पढ़ने जाओगे तो प्रीवियस ईयर पेपर से आप एनालॉगी एंड क्लासिफिकेशन के क्वेश्चन करोगे। ठीक जब आप थर्ड डे पजल पढ़ोगे तो उस कंडीशन में कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस आप पहले रिवाइज करोगे प्रीवाइज प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से और फिर नया पजल पढ़ोगे। तो इस तरीके से आपको करना है। इसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूं जनरल अवेयरनेस की, देखो जो AFCAT का जनरल अवेयरनेस बहुत टफ नहीं आता, बिल्कुल CDS जैसा नहीं आता कि कंसिडर द स्टेटमेंट और तीन तीन चार चार स्टेटमेंट दे दिया, पूछा कौन सा सही है कौन सा गलत है। हालांकि पिछले बार हम लोगों ने स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन देखे थे, लेकिन वो क्वेश्चन का जो लेवल होता है वो CDS से बहुत कम होता है। पहले से आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको हिस्ट्री कंप्लीट कर लेनी है, देन ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, साइंस है जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स होगा। देखो AFCAT में स्टैटिक जीके बहुत डोमिनेट करता है, तो इसी वजह से मैंने स्टैटिक जीके के लिए आपको दो दिन दिया है, इनफैक्ट तीन दिन। तो तीन दिन आपने स्टैटिक जीके को कवर किया बहुत अच्छे से। इसके बाद करंट अफेयर्स के लिए तीन दिन, और करंट अफेयर्स कब से कब का कवर अप करना है तो सितंबर से लेकर के फरवरी तक का करना, चूंकि पेपर ऑनलाइन सेट होता है तो वो कम से कम एक सप्ताह पहले तक का भी करंट अफेयर्स पूछ लेते हैं, तो फरव-, जनवरी लास्ट तक का और बजट आ जाता है तो बजट भी कंप्लीट कर लेना। अगर बजट उस समय तक आ जाता है एग्जामिनेशन से पहले और फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में बजट आ ही जाएगा तो बजट जरूर करके जाइएगा। यहां पर भी दोस्तों आपको उसी तरीके से करना है, जैसे मान लो आपने हिस्ट्री पढ़ लिया तो थोड़ा सा आपको स्पीड बढ़ानी होगी हिस्ट्री की, चूंकि एंशिएंट मॉडर्न मिडिवल तीनों है, तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इवेंट्स कंप्लीट कर लिए। जब ज्योग्राफी पढ़ने बैठे तो हिस्ट्री के प्रीवियस ईयर पेपर को रिवाइज कर लिया, जब ज्योग्राफी कंप्लीट हुआ पॉलिटी पर आए तो प्रीवियस ईयर पॉलिटी को रिवाइज किया। हालांकि दोस्तों इसमें आपको स्पीड थोड़ा ज्यादा लगेगा, रीजन ये है कि थोड़ा सा syllabus हिस्ट्री का वास्ट होता है, ज्योग्राफी का वास्ट होता है, तो थोड़ा वास्ट होता है, लेकिन यहां पर आपको अलग से टाइम डेडिकेट करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास बहुत ज्यादा वक्त नहीं है कि हम इनको बहुत डिटेल वे में और बहुत स्मूथली पढ़ें। तो आपका स्पीड स्पेशली जीके पढ़ने में as compare to other subjects ज्यादा होना चाहिए। अब दोस्तों जब आप लोग ये कंप्लीट कर लोगे तो दस दिन में आपने फर्स्ट टेन डेज में रीजनिंग कंप्लीट कर लिया, फिर आपने नेक्स्ट टेन डेज में जीके कंप्लीट कर लिया, तो ट्वेंटी डेज आपके हो गए। अब हर दिन आप पढ़ रहे हो, रिवाइज करते जा रहे हो पिछले टॉपिक को। अब जो इसका ट्वेंटी फर्स्ट डे होगा, जो ट्वेंटी फर्स्ट डे होगा उस दिन आप दोगे कंप्लीट मॉक। कंप्लीट मॉक दोगे किसका, तो रीजनिंग का दोगे प्लस जीके का दोगे। तो रीजनिंग और जीके का आप कंप्लीट मॉक दोगे, जिससे आपका ये दोनों सब्जेक्ट तैयार हो गया। अब आपके पास दोस्तों बचे टेक्निकली आठ दिन, जैसे इक्कीस दिन तो पहले सेशन में हो गया, फिर इक्कीस दिन यहां हो गया, तो इक्कीस और इक्कीस हो गया बयालीस। अब आपके पास बचे हैं आठ दिन। आठ दिन में आपको करना क्या है, तो आठ दिन में दोस्तों आपको देना है मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट दोस्तों किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए बहुत ही जरूरी है, बिना इसके आप एग्जामिनेशन को क्लियर नहीं कर सकते। तो लास्ट के एट डेज में आपको देना है मॉक टेस्ट कैसा, तो वो होना चाहिए फुल लेंथ। तो वो फुल लेंथ मॉक टेस्ट आपको देना है। फुल लेंथ मॉक टेस्ट का मतलब कि जो प्रॉपर आपका टाइम होगा वो दो घंटे का टाइम होगा, इसमें आपको प्रॉपरली मॉक टेस्ट लिखना है।
ताकि दो घंटे में आप प्रॉपर पूरा का पूरा मॉक टेस्ट दे सको। और उस दो घंटे को सीरियसली लेना है, ऐसा नहीं कि बीच में पानी पीने चले गए, बीच में किसी का फोन आ गया वो अटेंड कर लिए, या घर में किसी ने काम करने के लिए बुला लिया वो कर लिए। तो यहाँ आपको जेन्युइनली ईमानदारी से आपको आठ दिन मॉक टेस्ट देना है। मैं आपको आठ दिन के लिए क्यों कह रहा हूं, क्योंकि जब आप पढ़ते जाओगे, मॉक टेस्ट देते जाओगे, तो भाई आपको स्पीड भी तो बढ़ानी है, अपनी एक्यूरेसी भी तो बढ़ानी है। तो दो चार दिन में स्पीड एक्यूरेसी नहीं आ पाएगा, लेकिन कम से कम आठ दिन में तो इतनी स्पीड और एक्यूरेसी तो आ जाएगी ताकि आपका एग्जाम हो जाए। एग्जाम तक आप वो स्पीड और एक्यूरेसी को अटेंड कर लोगे। अब मॉक टेस्ट किस टाइप का देना है, सबसे बड़ा आप सबको पता है कि पेपर जो होता है वो AFCAT का होता है ऑनलाइन। तो जो पेपर AFCAT का होता है वो आप सब जानते हो कि पेपर होता है ऑनलाइन, यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है। तो आपको मॉक भी कैसा देना है, तो मॉक भी आपको देना है वो होना चाहिए ऑनलाइन। तो मॉक भी आपको देना है ऑनलाइन, क्योंकि पेपर ऑनलाइन होगा तो मॉक ऑफलाइन देने का कोई लॉजिक बनता भी नहीं है। तो आपको मॉक टेस्ट भी देना है ऑनलाइन और पेपर भी आपका होने वाला है ऑनलाइन। जब आप ऑनलाइन मॉक देते हो दोस्तों तो इसके कई सारे फायदे हैं, जैसे आपका टॉपर से मार्क्स कंपेयर करके बता दिया गया, या उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को टॉपर ने कितने मिनट में बनाया, आपने कितने मिनट में बनाया, तो वो सारा का सारा एक detailed analysis of your test आकर आ जाता है। तो आपके पास डिटेल्ड टेस्ट का एनालिसिस एनालिसिस आ जाता है, जिससे आप कॉन्फिडेंट हो जाते हो कि भाई मेरा तैयारी अच्छा है। और इतना आपने कर लिया तो मान करके चलिए कि 220 प्लस मार्क्स आप अटेंड कर सकते हो, स्कोर कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसा पास्ट में कई सारे स्टूडेंट्स ने किया भी है। दोस्तों जैसा आपको पता, जैसा मैंने आपको AFCAT की स्ट्रेटजी बताई, तो BYJU'S Exam Prep इसमें आपकी हेल्प करने के लिए लेकर के आ रहा है उड़ान बैच। और ये जो उड़ान है ये स्पेशली AFCAT के लिए ही डिजाइंड है, AFCAT 1 2024 के लिए ही डिजाइंड है। अब इसकी क्लासेस कब से शुरू हो रही हैं, तो क्लासेस शुरू हो रही हैं 15 जनवरी 2024 से। अब इसमें आपका कंप्लीट syllabus कवरेज है, special focus on static GK, क्योंकि स्टैटिक जीके बहुत ही डोमिनेटिव होता है आपके पेपर के लिए। और कोशिश इसमें हम लोग इस तरीके से हमने इसका syllabus को बनाया है कि 220 प्लस मार्क्स आउट ऑफ 300 आप स्कोर कर सकते हैं। और संजीव से तो आप लोग ऑलरेडी अवेयर हैं ही, ऑल इंडिया रैंक 11 इन AFCAT 2 2022, जो अभी अंडर ट्रेनिंग है इंडियन एयरफोर्स एकेडमी डुंडीगल में, तो he was the part of this course. और अगर इस बात की मैं सक्सेस रेट की बात करूं तो 75% ऑफ द स्टूडेंट्स जिन्होंने उड़ान बैच को लास्ट ईयर किया था उन्होंने AFCAT 1 2023 का रिटन एग्जाम क्लियर किया है। तो अब आपको देर नहीं करना, अभी भी आपने इनरोल नहीं कराया तो फटाफट इनरोल कराइए। और बाकी सारे दोस्तों एग्जाम ओरिएंटेड पीडीएफ, कंटेंट और सेशंस के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका नाम है जी ए बाई शशांक। तो this is the name of the Telegram channel. यहाँ पर कई सारे आपको exam oriented contents, facts and figures मिल जाएंगे, तो इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिएगा। साथ ही साथ इसी का ये क्यूआर कोड है ताकि आप इजीली टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकें। टेलीग्राम से स्कैन करिएगा, डायरेक्टली आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो दोस्तों आज के सेशन में बस इतना ही, और मैं उम्मीद करता हूं कि जो 50 डेज स्ट्रेटजी बताई है मैंने आपको, वो आपको क्लियर हो गया होगा। हाँ, हालांकि कुछ स्टूडेंट्स का कहना होगा कि सर इतना कम टाइम है कैसे करेंगे, तो भाई आप इंडियन एयरफोर्स ज्वाइन करने वाले हो, डिफेंस फोर्सेस में नथिंग इज इम्पॉसिबल, तो वहां इम्पॉसिबल नाम का तो वर्ड होता ही नहीं है। जानता हूं कि सफर टेढ़ा है, लेकिन करना भी आप ही को है। तो वही कहा जाता है, जो बहुत फेमस एक शेर है जो आपने सुना भी होगा कि गिरते हैं शहसवार ही मैदाने जंग में, वो तिफ्ल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। तो कोशिश आपको करनी है कि इसी स्ट्रैटेजी को फॉलो अप करें और अपने सक्सेस को इंश्योर करें। तो मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।